हेलो स्टेंट, वेलकम आई यूट्यूब चैनल, आज इस लेक्चर में हम मेकनिजम आफ हार्मोन एक्शन को डिस्कस करेंगे हार्मोन एक्शन, हम पैदे भी डिस्कस कर चुके हैं केमिकल लेचर आफ हार्मोन में, कि हार्मोन जोए हो, दो तरह के होते हैं एक हार्मोन लिबिट्स सॉलिबल्स होते हैं और दूसरी हार्मोन जोए वाटर सॉलिबल्स होते हैं लिबिट्स सॉलिबल हार्मोन में लिबिट्स सॉलिबल हार्मोन में mainly, steroid, hormone, and thyroid hormone, hormones, अब दूसरे अधियां, वार्टर, सुल्वर, इसमें, अमायम, एंड, पेप्टाइड, और दूसरे है, तो लिप्ट, सालिबल हर्मोन्स का जो, मेकनिजम आफेक्शन बता है, वो डिफ्रेंट होता है, और वार्टर, सॉल्वर, हर्मोन्स का जो, मेकनिजम आफेक्शन होता है, वो डिफ्रेंट होता है, पहले हम लिप्ट, सॉल्वर, हर्मोन्स को डिसकस करेंगे, स्टिरोइड हर्मोन्स को, यानि लिप्ट्स, से जो बनते हैं, हर्मोन्स, उसे हम स्टिरोइड हर्मोन्स कहते हैं जैसे के यह एक टार्ड़ी टार्ड़न है, यह एक गिलेंड है, इसमें जो गेमिकल प्रोड़क्ट होर्मोन को इंगलीज किया है, यह होर्मोन इंगलीज किया है, इसे ब्लेड वेस्सेलिम ट्रांसपोर्ट किया, थ्रो, तो ट्रांसपोर्ट प्रोटीन्स, ट्रांसपोर्ट प्रोटीन्स होगी, जिसमें बाइंडिंग प्रोटीन के दें, यह मेली लिवर बनाता है, तो लिवर यह जो हार्मोन्स होगी, वो स्पाइंडिंग प्रोटीन्स की मदद से ब्लेड में ट्रांसपोर्ट करेंगी, जब यह तो यह टार्गेट आर्गेट आर्गेट के पास पहुचेंगे तो यह बाइंट इन प्रोटिन जो हो इस आर्गेट को फिरी कर देंगे और यह इस भी जो होके सेल के अंदर चला जाएगा जब यह सेल के अंदर जाएगा तो इसका जो रिसेप्टर çोंगे twee intelligence यैने ये फ्री विपिस हो जाएगा प्लास्मा ने वह भी लिबिट की है तो लेगें वज़ा से ये जो lipid soluble hormones होते हैं वो इस ली से क् हार्मोन कंप्लेक्स यह रिसेप्र हार्मोन कंप्लेक्स बनाएगा और यह रिसेप्र हार्मोन कंप्लेक्स जोए जीन एक्स्प्रेशन करवाएंगे जीन एक्स्प्रेशन करवाएंगे और यह जीन स्पेसिफिक टाइप आफ जीन जो होगा कि किस तरह की जो एंफार्मेशन ग्लेंड टार्गेट अर्गन से लेकर आया हार्मोन उस तरह के जीन को जो ये ट्रांसक्राइब कराएंगे उस की जो ए डुप्लिकेट कॉपी बनाएंगे डी एने में जिस प्राक्सिस को उन्ट ट्रांसक्रेप्शन करेते हैं तो DNA जो होगा, वो एक duplicate जो एक copy बनाएगा, RNA की, इस process को उन कहते हैं, transcription, यह जो RNA होगा, यह cytoplasm में आएगा, और ribosome पे अटेज होगा, तो यह protein की synthesis करेगा, तो यह protein की synthesis करेगा, और यह जो newly synthesized protein है, वो cell की activities को, physiological functions को change करेगा, तो यह जो mechanism of action है, वो lipid soluble hormones का है, तो lipid soluble hormones में जो receptors होते हैं, हर्मोन के लिए वो cell के अंदर होते हैं, और gene expression के पार, protein की synthesis होती है, और यह protein जो होगा, cell की activity को change कर रहेती है, और दूसरे जो hormones होते है, water soluble, mechanism of action होता है, water soluble hormones का, वो lipid soluble hormones से बिलकुल different होता है, जैसे यह एक gland, glands ने हार्मोन को release किया, यह hormone है, और हार्मोन यह वो bloods में बेंटर होंगे, तो blood mentor होंगे, जैसे यह hormones, तो यह blood का जो plasma वाया portion है, जो 90% water होता है, क्योंकि यह water soluble होते हैं, तो उस water में soluble होके transport होते हैं, तो यह plasma के तुरूब ट्रांसपोर्ट होते हैं, जब यह target hormone के पांस पहुंचते हैं, तो blood basis से diffuse होकर, interstitial fluid याने extra cellular fluids में आते हैं और then cell में जाते हैं, cell में जानें से पहले यह जो target organ है, target organs के पास यहां पे plasma membranths पे receptors होंगे, तो यह hormones जो हैं, इस receptor से combine होंगे, bind होंगे, तो water soluble hormones होते हैं, इसके receptor वो cell के plasma membrane होते हैं, तो जैसे यह receptor से combine होंगे, याने hormone plus receptor complex, यह activate करेंगे G protein को, जो cell के अंदर, cytoplasm होती है, और यह G protein activate करेंगी, enzyme को जिसे हम adenate cyclase केते हैं, adenate cyclase केते हैं, और यह adenate cyclase क्या करेगी, ATP को convert करेगी, cyclic AMP, protein, और यह cyclic AMP जो है, activate करेंगी protein, जिसका नाम है kinase protein, यह भी एक enzyme होता है, यह cyclic AMP activate करेंगी, kinase protein, यह kinase protein जो यह हो, phosphory relation कराएंगी, phosphory relation केते हैं, phosphate को proteins, जो other cellular proteins होती है, उसके साथ phosphate को add कराएंगी, जिसे हम phosphory relation केते हैं, phosphorylation, और यह phosphorylation जो होंगी, other proteins होंगी हमारे cells में, उससे phosphate को attach करवाएंगी, और यह जो phosphate आ रहा है, ATP से, उसकी breaking से, ATP की breaking से यह phosphate आ रहा है, तो जब other proteins, से यह जो phosphate एड हो रहा है, cellular protein से, यह जो proteins, phosphated proteins होगी, वो physiological response जो होगा वो cell का, उसे produce करेगी, और यह जो protein phosphate होगी, यह produce करेगी, physiological, response, physiological response पर रोड्यूस करेगी, तो water soluble hormones यह होते हैं, इसके receptors जो हो, plasma membrane पर होते हैं, और hormones जो यहां पर act कराए हो, first messenger का का काम कर रहा है, मेसेंजर का का का, और cyclic AMP जो है, वो second messenger का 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 कर रहा है, second messenger, क्योंकि, first messenger जो हर्मोन था, वो receptor के, कमाई होके, उसने G protein को activate कर दिया, क्योंकि, वो हर्मोन जो है, cell के अंदर, इंटर नहीं हुआ, वो सिर्फ प्लाजमा मेंब्रेंट पर जो receptor से, वहां पर bind हो गया है, और उसने activate कर दी G protein को, G protein ने फिर activate कर दिया, और इंटर साइकलेस एंजाइम में, ATP को convert कर दिया, AMP में, Cyclic AMP में, और Cyclic AMP ने activate कर दिया, protein kinase को, kinase protein को, उस kinase protein ने, cellular proteins, जो other cellular proteins थी, उससे phosphate को add कर दिया, जिसम फास्टो रियरेशन निकाहा, और फास्टेटेट प्रोटीम्स जो थी, उसने एक्सेल में, Physiological response भी हो, प्रोड्यूस किया, इस तरह से, जो Cyclic AMP को activate, deactivate करने के लिए, फास्टो डाइस्टेश एक enzyme है, अब यह फास्टो डाइस्टेश एक enzyme है, अब यह फास्टो डाइस्टेश enzyme जो हो, inactivate करेगा, Cyclic AMP को, ताकि जो उसका response जो हो, continuously produce ना हो, एक हद तक उस, का response जो हो, स्टोप हो जाए, तो फास्टो डाइस्टेश एक enzyme है, जो inactivate करता है, Cyclic AMP को, और जो Cyclic AMP है वो, 2nd messenger का काम कर रही है, Thank you for watching.